Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। हम बात कर रहे हैं Allahabad University non teaching post 2024। आप सभी लोगों के कुछ डाउट हैं, उसको इस वीडियो में कंप्लीट बताया जाएगा। सबसे पहले जितने भी अभ्यर्थी इसको देख रहे हैं और आप इस परीक्षा को देने वाले हैं या सोच रहे हैं देने को या फॉर्म भरने को, तो आप इससे ध्यान से सुनिए, इसलिए क्योंकि यही क्वेश्चन आप बाद में कमेंट सेक्शन में भी पूछा करते हैं। तो अच्छा होगा कि आप अपने कीमती जो भी आपका समय है उसमें से पाँच छः मिनट का समय निकालिए, उसको सुन लीजिए। हो सकता है आपकी भी ये समस्या हो तो वो दूर हो जाएगी। और बाकी कोई भी नोटिस, कोई भी इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पे आपको शेयर किया ही जाता है और बीच में जो भी आपके कुछ क्वेश्चन होते हैं उसकी रिप्लाई भी आ, कमेंट सेक्शन में और टेलीग्राम पर भी दिया जाता है। जिनको इच्छा है कि वहाँ से जुड़ना है तो वहाँ से अपने स्टडी मटेरियल को भी देखते रह सकते हैं। जितनी पॉसिबिलिटी होती है चैनल के माध्यम से आपको हर चीज़ पहुँचाई जाती है, इस एग्ज़ाम की भी और अन्य एग्ज़ाम की भी। आपको केवल चैनल से इतनी ही हेल्प मिलेगी कि आपके जो भी नोटिफिकेशन आते हैं उसमें क्या क्राइटेरिया है, क्या चीज़ें हैं उसके विषय में, साथ ही आपका सिलेबस और जितने भी पॉसिबल होंगे आपको स्टडी मटेरियल विथ क्लास, यही सारी चीज़ें मिल सकती हैं। आइए हम बात करते हैं Allahabad University की, आप लोगों के जो डाउट आ रहे हैं उसके विषय में। तो देखिए यहाँ पे हम सबसे पहले स्क्रीन पे देख रहे हैं, तो यहाँ पे है कि आपके सबसे पहला डाउट आ रहा है कि परीक्षा कब होगी। तो आइए हम इस पर ही पहले बात कर लेते हैं कि आपकी परीक्षा होगी कब। वैसे मैंने इसके विषय में आपको बताया भी था, आज ही टेलीग्राम पे शेयर किया था। जो लोग वहाँ नहीं हैं वो यहाँ से जान लें कि आपकी जो भी परीक्षा होगी, अभी जो है ग्रेजुएशन की परीक्षाएँ स्टार्ट हो चुकी यूनिवर्सिटी की, अपनी जो वहाँ के अभ्यर्थी हैं, तो मई मिड तक उनके एग्ज़ाम चलेंगे, कंडक्ट हो रहे हैं, ठीक है। उसके बाद ही आपके एग्ज़ाम का कुछ होगा और बीच में इलेक्शन भी है, तो उसके बाद ही आपके पेपर होने की प्रबल संभावना है। और जैसे ही नोटिस आएगी आपको चैनल के माध्यम से इन्फॉर्म किया जाएगा। आप लोग अपने स्तर से भी Allahabad University की ऑफिशियल साइट को विज़िट कर सकते हैं ताकि आपको पता चले। तो किसी भी हाल में मुझे नहीं लगता कि आपका एग्ज़ाम अप्रैल में होगा, आपका एग्ज़ाम मई लास्ट में, मतलब वो भी 20 मई के बाद पॉसिबल है होना, उसके पहले नहीं, क्योंकि जैसा मैंने बताया है कि जो आपके एग्ज़ाम कंडक्ट होते हैं तो वहाँ के भी मेंबर उसमें शामिल होते हैं, काफ़ी चीज़ें होती हैं, तो इस वजह से ऐसी चीज़ें हैं। और परीक्षा का मतलब सिर्फ यहाँ पर रिटन एग्ज़ाम से नहीं है, सभी लोग ध्यान से देख लें, क्योंकि आपके भी नोटिफिकेशन में एमटीएस पद को छोड़कर एमटीएस और ग्रुप बी, ग्रुप बी की बात कर रही हूँ, इनके रिटन एग्ज़ाम फिक्स है होना, लेकिन ग्रुप सी के सभी पदों के लिए रिटन एग्ज़ाम हो ऐसा संभव भी नहीं है और हो सकता है ना भी हो, क्योंकि कुछ ऐसे पद हैं जिसमें एक दो सीटें हैं तो हो सकता है डायरेक्ट स्किल टेस्ट हो। और बात आती है जहाँ ज़्यादा पद हैं तो वहाँ क्या होगा, तो वहाँ तो नोटिस आने के बाद ही पता चलेगा। तो कॉमनली सब्जेक्ट क्या पढ़ने हैं आपको लगातार मैंने कई बार बताया है कि उसको पढ़ते रहिए, बाकी जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दे रहे हैं आप उसको तैयारी करते रहिए।
चैनल के माध्यम से जो एमटीएस कैंडिडेट को मटेरियल दिए जाते हैं, वो ऐसा नहीं कि एमटीएस लिखा है तो एमटीएस का ही पढ़ना है, आप उसे नहीं पढ़ सकते, ऐसा कुछ नहीं है, आप उसको भी देख सकते हैं। बहुत बड़ी वीडियो होती नहीं है, आप स्पीड बढ़ा के देख सकते हैं, वो भी नहीं पढ़ सकते तो उसकी पीडीएफ होती है, वहाँ से पढ़ लीजिए। जैसे आपको सुविधा लगे वो आप काम करिए और आपकी जब परीक्षाएँ होंगी तो आपको सूचित किया जाएगा। अगर आपके पोस्ट में स्किल टेस्ट डायरेक्ट होगा तो भी बताया जाएगा, रिटन टेस्ट होगा तो भी बताया जाएगा, जैसा कि आयोग की तरफ से यानी यूनिवर्सिटी की तरफ से डिसाइड होगा। ये बात हो गई आपके परीक्षा कब होगी। दूसरी बात यह है कि कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जो कि डायरेक्ट ये पूछ रहे हैं कि हमारी joining कब होगी। तो देखिए, सबसे पहली बात तो ये पता ही नहीं कि परीक्षा कब होगी। जब परीक्षा का ही नहीं पता तो joining की बात तो की ही नहीं जा सकती, ठीक। तो ये क्वेश्चन गलत है अभी के हिसाब से आपका। पहले परीक्षा होने दीजिए, फिर बताया जाएगा कब क्या कैसे होगा। दूसरी बात ये भी है कि आपकी जो परीक्षा 2021 की थी, 2021 में जो विज्ञापन आया था उसकी परीक्षाएँ 2023 तक भी कुछ कंडक्ट हुई हैं, ठीक है। रिजल्ट आने तक में इतना समय लगा था, तो इसका मतलब ये नहीं कि इस बार भी होगा। इस बार में काफ़ी परिवर्तन है। बहुत पिछली बार में क्लियरली लिखा हुआ था कि ग्रुप सी के रिटन एग्ज़ाम ही होंगे, इस बार ऐसा नहीं है। हो सकता है आपको परिवर्तन देखने को मिले और क्या होगा वो तो समय पर पता चलेगा जब नोटिस आएगी, क्योंकि इसके बारे में किसी को इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो समय का इंतज़ार करेंगे आप। तो एग्ज़ाम कितने दिन में पूरा होगा, हो सकता है कि इस रिटन एग्ज़ाम ना हो तो आपके तुरंत ही कर दिए जाएँ स्किल टेस्ट, उसके बाद वेरिफिकेशन। अगर रिटन टेस्ट होंगे तो उसमें समय लगेगा, तो जितना भी जैसा होगा ये समय पर पता चलेगा, ठीक है, कि एग्ज़ाम कितने दिन में पूरा होगा। 2021 के पैटर्न को लेके ना चलें कि 2021 में तो तीन साल लगा तो इस बार भी लगेगा, ऐसा कुछ संभव नहीं है, ठीक है ना। समय कम भी लग सकता है, ज़्यादा भी। आप हर आयोग हर जगह का हाल देख रहे हैं कि किस तरीके से एग्ज़ाम होते हैं, कैंसिल होते रहते हैं, तो ये हर समय का है। इस समय कैंडिडेट जितने भी हैं, जितने स्टूडेंट हैं, उनका काम है सिर्फ पढ़ना, पढ़ाई करिए, तैयारी करिए और एग्ज़ाम जब भी हो तो उसको दीजिए और यही हाथ में है अपने, तो उतना ही काम आप करते रहेंगे, ठीक है। तो ये समझ में आया होगा आपको, ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी कि आपकी परीक्षाएँ कब होंगी। joining का कोई मैटर ही अभी नहीं उठता जब आपके एग्ज़ाम ही नहीं हुए हैं। एग्ज़ाम कब तक कंप्लीट होगा वो भी बता दिया गया है कि कुछ निश्चित नहीं है। और दूसरी बात यह है, अब हम बात करेंगे जिस पोस्ट में, मतलब कुछ ऐसे हैं पोस्ट जिसमें सिर्फ एक या दो पद हैं, तो उसमें क्या करें। मतलब कुछ अभ्यर्थी ऐसे हैं कि जो ये पूछ रहे हैं कि उनके पास इतना ही क्वालिफिकेशन है। कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी मिले, मान लीजिए किसी में पचास परसेंट नंबर मांगा गया है, ठीक है, और आपके हैं forty nine point nine suppose करिए, तो क्या फॉर्म भर सकते हैं? तो जाहिर सी बात है आप नहीं भर सकते हैं, ठीक है। अगर आप इसमें आपके पैसे भी वेस्ट होंगे, टाइम भी वेस्ट होगा, आपकी मर्ज़ी फिर आपको जो भी करना हो, लेकिन आप फॉर्म भर ही नहीं सकते हैं। अगर भरना है तो भर भी दीजिए, अगर आपका पेमेंट हो जाता है, सबमिट हो जाता है तो फ़ायदा तो आपको होगा नहीं कुछ, फाइनल में बाहर ही हो जाएंगे। तो जो क्राइटेरिया है, जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, अगर वो कंप्लीट है तभी आप फॉर्म भरिए। दूसरी बात हम बात करेंगे कि एक दो पद वाले क्या करें, जिस भी पोस्ट में एक या दो पद हैं, तो ध्यान से सुने, ऐसे अभ्यर्थी तभी अप्लाई करें जब उनके पास हर एक चीज़ हो उनके पास। अगर एक्सपीरियंस मांगा है उस पोस्ट के लिए तो एक्सपीरियंस रखते हो आप, आपकी उसमें नॉलेज काफ़ी बेहतर हो। मतलब ऐसा इसलिए बोला जा रहा है कि, कि कहने को तो लोग कहेंगे आपसे कि चलो एक सीट से हमको मतलब है, सौ सीट से नहीं, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि आपको माननी भी चाहिए। आ, हर इंसान को खुद का पता होता है कि हमारी उतनी तैयारी है नहीं या हो पाएगा या नहीं, या बहुत सारे मैटर होते हैं। एक ही सीट है तो ज़रूरी नहीं कि वहाँ आपका ही हो जाए या कुछ भी। तो ये आपको निगेटिव चीज़ें नहीं बताई जा रही हैं, बताई इसलिए जा रही हैं कि ताकि इसकी फ़ीस भी बहुत ज़्यादा है और अपने हिसाब से इसको चीज़ों को देखेंगे। तो एक दो पद जिसमें भी है, अगर उसके एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो आवश्यक मांगा गया है वो आपके पास है, कुछ भी अगर उसमें से नहीं है तो आप फॉर्म अप्लाई ना करें तो आपके लिए बेहतर होगा। बाकी आपकी स्वयं की इच्छा है, करना चाहें तो आप कर सकते हैं। इसमें से भी कुछ अभ्यर्थियों ने ये बात पूछी थी, इसलिए मैंने अपने तौर से पर्सनली बता दिया है। बाकी जो आपको करना है वो आप कर सकते हैं। तो इसमें यही आपको जानकारी देनी थी। बाकी आपको टाइम टाइम पे हर एक चीज़ मिलती ही रहती है, आप उसको देखते रह सकते हैं ज़रूरत हो तो। बाकी नई नई वैकेंसीज आई है अभी आपके जूनियर असिस्टेंट के लिए शॉर्ट लिस्टिंग हुई है, काफ़ी कम उसमें गई है कट ऑफ, मैंने वीडियो भी आपको अवेलेबल कराई है। तो जो लोग अभ्यर्थी उसमें है तो बेहतर है, वो यूनिवर्सिटी तो से बेहतर होगा वहाँ पर अगर आपको मिल जाए तो। काफ़ी चीज़ें वहाँ पर हैं, तो देख लीजिए अपने हिसाब से जिसको जैसा सही लगे। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे और आपके कोई भी डाउट हो, कोई भी आ, समस्या हो इस भर्ती से रिलेटेड तो आप पूछ सकते हैं, केवल पढ़ाई से रिलेटेड कि कोई दिक्कत हो आपको या फॉर्म से रिलेटेड, और बाकी और भी वैकेंसी के बारे में आप डिस्कस कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम जल्द फिर मिलेंगे। जय हिंद।